Hello hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel. तो एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel sengar family vlog में। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, एकदम से अच्छे होंगे और अपनी फैमिली के साथ में मस्त होंगे। तो आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और आज है शिवरात्रि, तो आप सबको मेरी तरफ से, आपको और आपके पूरे परिवार को हैप्पी शिवरात्रि। शिवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएं। बाबा भोलेनाथ आप सब पर ऐसे ही अपनी कृपा बनाए रखें, बस ईश्वर से इतनी सी ही प्रार्थना है मेरी। और ये सेकंड वीडियो है, सेकंड पार्ट जानी की जो हम लोग दर्शन करने गए थे। तो अगर एक साथ में डाल देते ना वीडियो तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता, इसी वजह से मैंने इसको दो भाग में कर लिया है, जिससे कि इतना लंबा ना हो कि लोग देखें भी ना और बोरियत महसूस करें, इसलिए मैंने इसको दो भागों में कर दिया है। तो यहाँ पर ये देखिए हम लोग मंदिर में एंटर कर चुके हैं और सबसे पहले लिया है हम लोगों ने प्रसाद, क्योंकि बिना प्रसाद के तो मंदिर जाने का कोई मतलब ही नहीं है। और यहाँ से देखिए इस साइड से ये बंद हो रखा है, तो हम लोग इसकी ग्रेन जो लगी हुई है इसके नीचे से निकल गए, आराम से निकल गए थे प्रसाद प्रसाद ले करके। और भीड़ ना बहुत ज़्यादा भीड़ हो रही थी। और अभी तो मतलब ये हम लोग गए थे ना शिवरात्रि के दो तीन दिन पहले, तब इतनी ज़्यादा भीड़ थी, लेकिन आज तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ होगी क्योंकि शिवरात्रि तो मेन ही होता है। इसीलिए हम लोग एक दिन पहले दो दिन चले गए थे कि आराम से दर्शन हो जाएंगे, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा भीड़ थी। मुझे तो भगवान जी के दर्शन नहीं हुए, बस ऐसे ही प्रसाद चढ़ा दिया मैंने। इतनी ज़्यादा भीड़ थी, लोग एक दूसरे के ऊपर गिर गिर रहे थे यानी कि। और इन सब भीड़ में हमारे पास बच्चे भी थे, तो बहुत डर लग रहा था क्योंकि अगर जो भीड़ में फंस जाए ना या गिर जाए तो शायद उसका निकल पाना, भीड़ से उठ पाना बहुत मुश्किल होता। तो इसलिए हम लोगों ने बाहर से ही दर्शन कर लिए। और इसके बाद में जो और भी मंदिर होते हैं ना, यानी कि छोटे-छोटे से अगल-बगल, मेन मंदिर जो था तो वहाँ तो हम कुछ नहीं शूट कर पाए क्योंकि भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि शूट करना बहुत मुश्किल हो रहा था। तो और ये अगल-बगल के जो छोटे-छोटे से मंदिर होते हैं ना, वहाँ पे मैंने थोड़ा सा शूट किया है। और ये देखिए।
और ये देख लीजिए इनकी स्टाइल, यानी कि बोतल रखने की कहीं जगह नहीं थी और इसमें ले गए थे बोतल में हम गंगा जल। गंगा जल ही वहाँ चढ़ाया था जाके तो घर से ही लेके गए थे क्योंकि गंगा जी तो हमारे पास में ही है। तो कहीं जगह नहीं थी और लोटा था, प्रसाद था, बहुत सारी चीज़ें थी और बच्चे भी थे हमारे साथ में तो इसलिए दो लोग तो बच्चों को संभालने के लिए चाहिए था। और तो इन्होंने अपनी जेब में पीछे वाली पॉकेट में रख ली है बोतल को और हमारे यहाँ पर दर्शन हो गए हैं। ये राम जानकी का मंदिर था और इसके बाद चलेंगे अब बाहर और यहाँ पर ये बैठे थे पंडित जी तो इन लोगों ने हम लोगों को टीका लगा दिया है और ये अपने आप से भी लगा रहे थे, आप लगवाएँ या ना लगवाएँ। और बहुत सारे लोग थे वहाँ पे, यानी कि कलावा बांधने वाले, टीका लगाने वाले जगह जगह पे ये लोग ना चंदन और सिंदूर लेके खड़े थे और सबको ज़बरदस्ती पकड़ पकड़ के लगा रहे थे। कुछ लोग तो इन लोगों का तो ठीक है, मंदिर में बैठे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन कुछ लोग ना तो वहाँ बिजनेस करते हैं अपना, यानी कि ज़बरदस्ती वो लोग लगा देते हैं, लगा होता है फिर भी और पैसा बस मांगने लगते हैं। तो ऐसा हर एक मंदिर में होता है मेरी समझ से, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन हम लोग तो अभी तक जहाँ गए हर मंदिर में ऐसे लोग मिल जाते हैं हम लोगों को, हम लोगों क्या सभी को मिल जाते हैं। और ये देखिए है ना गजब की भीड़। और ये सेकंड वाला मतलब गेट है, यानी कि दो गेट है ना, तो ये सेकंड वाले में हम लोग निकले हैं जाके। और इसके बाद में अब चलेंगे बाहर और बाहर जाकर थोड़ा बहुत मेला भी घूमेंगे। और इसके बाद में एक और ये छोटा सा मंदिर था शिव जी पार्वती का, तो यहाँ भी हम लोग गए थे दर्शन करने। और इसके बाद में अब चलेंगे बाहर निकलेंगे और समय भी बहुत ज़्यादा हो रहा था, एक बजे के बाद तो हम लोग पहुँच पाए थे और एक डेढ़ घंटा हो गया मंदिर घूमते घूमते। और अभी मेला भी घूमना है और पेट में चूहे कूद रहे हैं, यानी कि भूख लग रही है। सुबह हम लोग घर से ऐसे ही निकले थे, बस रास्ते में यही जूस वगैरह पिया था, ज़्यादा कुछ नहीं खाया पिया, तो भूख भी लग रही है। और इसके बाद में आ गए हैं अब मेला देखने, मेला थोड़ा सा घूम लेते हैं। दुकानें बहुत ज़्यादा लगी हुई थी, लेकिन ज़्यादा अच्छी चीज़ें नहीं थी वहाँ पे, ऐसे ही थी। लेकिन और आयत अनिका ने देखो ये लिया है, ये इसमें बजता है, ये मतलब सीटी बोल सकते हैं आप, बांसुरी जैसा। और इतनी तेज़ इसकी आवाज़ थी ना, बहुत तेज़ आवाज़ थी। और इन दोनों ने जैसे मार्केट उसमें गए बाज़ार, उसमें मेले में हम लोग, इन लोगों की नज़र तुरंत पड़ गई थी, तो एक एक दोनों ने उठा लिया था, तो फिर मैंने दिलवा दिया है। और यहाँ पे जो चीज़ें थी ना मेले में, उनका दाम भी दुगना नहीं, यानी कि चार गुना इन लोगों ने रखा हुआ था। जो चीज़ हमारे यहाँ पे पाँच दस रुपए की मिलती थी, जो पाँच रुपए की चीज़ वो वहाँ पे सीधा बीस या पच्चीस रुपए की दे रहे थे।
और जो चीज़ हमारे यहाँ पे दस रुपए की, उसका सीधे दाम चालीस रुपये या पचास रुपये रखा था इन लोगों ने। बहुत महँगाई थी यहाँ पे तो हम लोगों ने ज़्यादा कुछ नहीं ख़रीदा क्योंकि मेला हो या मार्केट हर कुछ सब जगह पे मिल ही जाता है तो फिर इसलिए हम लोगों ने ज़्यादा कुछ ख़रीदा नहीं है। और बस यही थोड़े से माला जो होते हैं ना प्रसाद में देने वाले, वो लिया था, सिंदूर लिया था, बिंदी अनिका के लिए हम लोगों ने कंगन ख़रीदे थे। बस यही थोड़ा सा चीज़ें ली थी, ज़्यादा कुछ नहीं लिया था, क्योंकि कोई मतलब नहीं बनता है फालतू में पैसा बर्बाद करने का। और ये सारी चीज़ें यहाँ भी मिल जाती हैं। बस थोड़ा सा है ना कि तीर्थ पे जब जाते हैं तो कुछ ना कुछ ख़रीदना चाहिए तो हम लोगों ने ले लिया था। और इसके बाद में अब चलेंगे अपनी गाड़ी के पास, क्योंकि गाड़ी हम लोगों ने बहुत दूर पार्क करी थी अपनी, और यहाँ पे कोई वैसी पार्किंग की सुविधा नहीं थी तो एक बगिया थी, वहीं हम लोगों ने खड़ी कर दी थी मतलब छाँव थी तो इसलिए खड़ी कर दी थी, नहीं तो गाड़ी भी गर्म हो जाती फिर तो इसलिए आराम से खड़ी करके वहीं आ गए हैं। और यहाँ से बहुत दूर है तो अभी जाएँगे पैदल, और गाड़ी में कोई है भी नहीं। पहले अनिका के पापा बोल रहे थे कि आप लोग जाओ, हम गाड़ी में हैं और बाद में हम जाएँगे। हमने कहा नहीं, गाड़ी थोड़ी ना कोई उठा ले जाएगा, चलो सब लोग साथ में ही चलते हैं और इतनी दूर से आए हैं तो दर्शन भी साथ में ही करेंगे। तो सब लोग आ गए हैं। और इसके बाद में यहाँ पे ना अनिका के पापा ये जो दुकान वाले भैया थे, इनको परेशान कर रहे हैं, ये दादा बैठे हुए थे तो इनको बस ऐसे ही परेशान कर रहे थे, मजाक कर रहे थे। और ये दादा ना <laughs> बहुत तेज़ नाराज़ हो रहे थे। इनकी आदत है, ये सबसे ऐसे ही मजाक करते हैं, ऐसे पूछते हैं जैसे किसी चीज़ के बारे में जानकारी नहीं, लेकिन पता सब कुछ होता है फिर भी।
लाला का खरीद रहे थे तुम?
चिलम चिलम चिलम।
कंघी काय का?
अरे गोल वाला नहीं होता है कंगन
कंगन।
कंगन कंगन सही कहा।
हाँ कंघी कह रही ना कंगन।
कंगन कौन आवत है?
कंगन अरे यार कंघी कही कंगन नहीं कही।
हम सही समझती ना हम कहीं लोग पागल बनाए। ले चम्मचों नहीं रखी थी यार।
कंघी कह रहे किस लिए कंघी किस लिए?
अरे वो आती नहीं गोल वाली।
और अभी यहाँ पर खाएंगे खाना, लोग आ चुके हैं बाहर। और ये कि बढ़िया सा कुआं था, कुआं में मतलब पानी नहीं है, खाली है।
बाल खींच।
और इसका जो चबूतरा है ये बहुत अच्छी जगह थी हमारे लिए, तो यहीं पे बैठ गए थे हम लोग और यहीं पे खाएंगे खाना। और इसके बाद में फिर चलेंगे अपने घर की ओर, यानी कि मंजिल की ओर अपनी। और फ्रेंड्स बस आज का वीडियो यहीं तक। उम्मीद करते हैं कि हमारा वीडियो आप सबको ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए वीडियो को। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें हम सब पर। और यहाँ पर देखिए आयत अनिका अपनी सीटी बजा।